चार दशकों से बॉलीवुड पर राज करने वाले संगीतकार बप्पी दा अब हमारे बीच नहीं हैं। मंगलवार रात मुंबई के जुहू स्थित क्रिटिकेयर अस्पताल में उनका निधन हो गया। उनहत्तर साल की उम्र में उन्होंने आखिरी सांस ली। 40 साल से ज्यादा समय से डिस्को डांसर से लेकर उलाला तक एक से बढ़कर एक गानों पर संगीत प्रेमियों को झुमाने वाले बप्पी लाहिरी ने हर किसी को अपना मुरीद बना लिया था। लोग उनकी गानों से बेइंतहा मोहब्बत करते थे। गानों के अलावा उनकी कई उपलब्धि भी रही, जिसके बारे में शायद कम ही लोग जानते होंगे। उनमें से कुछ उपलब्धि के बारे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं। स्वागत है आपका हमारे चैनल SuperFastshortnews पर। दरअसल यूनाइटेड किंगडम में स्थित वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड ने भारतीय सिनेमा में योगदान देने के लिए बप्पी दा को सम्मानित किया था। आपको शायद इस बारे में पता न हो कि बप्पी दा को सिंथेसाइज्ड डिस्को म्यूजिक को इंडियन टच देने के लिए जाना जाता था। एक ही साल में 33 फिल्मों में काम करने को लेकर उन इसके अलावा बप्पी लाहिरी ही वो भारत के पहले संगीतकार थे जिन्हें चाइना अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। दरअसल ये सम्मान उन्हें उनके बेहतरीन गाने जिम्मी जिम्मी के लिए दिया गया था। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बप्पी दा ने न सिर्फ हिंदी फिल्मों के लिए काम किया है, बल्कि उन्होंने बांग्ला, मलयालम, कन्नड़, तेलुगु, पंजाबी और उड़िया गाने में भी संगीत दिया। बप्पी लाहिरी ने महज 20 साल की उम्र में अपना करियर शुरू कर दिया था और साल 2018 की जनवरी में उन्हें तिरसठवें फिल्म फेयर अवार्ड समारोह में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी दिया गया था। बप्पी दा ने न सिर्फ फिल्मों के लिए गाने बनाए, बल्कि उन्होंने कई फिल्मों के लिए गाने भी गाए जो कि आइकॉनिक रहे हैं। इसके अलावा ये भी बहुत ही कम लोग जानते होंगे कि उन्होंने फिल्मों में एक्टिंग भी की है। दरअसल उन्हें कई फिल्मों में गेस्ट अपीयरेंस दिया गया था। साल 1974 में उन्होंने किशोर कुमार की फिल्म बढ़ती का नाम दाढ़ी में बापू जिस्पियन का किरदार निभाया था। इसके अलावा वो साल 1983 में आई फिल्म कलाकार और साल 1990 में आई फिल्म नयन मोनी में भी नजर आ चुके हैं। आज बप्पी दा हमारे बीच नहीं है, लेकिन उन्होंने बॉलीवुड में एक लंबा वक्त गुजारा है जिसे हमेशा याद किया जाएगा।